अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास यहाँ पे एक एचटीसी का फ़ोन है जो कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन में आपको नज़र पड़ रहा होगा, तो एचटीसी का ये फ़ोन है। तो आज का जो वीडियो है दोस्तों उसको आप सही से एकदम समझे तो आपका कभी भी ऐसा प्रॉब्लम होता है तो आप सॉल्व कर सकते हैं इस चीज़ को। तो आज के वीडियो में दोस्तों मैं बस छोटा सा वीडियो है लेकिन आपको समझाने के लिए मैं अच्छा से आपको बता रहा हूँ। जिन भाइयों को इस चीज़ के बारे में पता नहीं है और इस लाइन में है तो मैं उसके लिए वीडियो बना रहा हूँ, और जो जानते हैं मैं उसके लिए नहीं बना रहा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे एचटीसी का फ़ोन है, मानिए एचटीसी हो या फिर ओप्पो हो, वीवो हो, रियलमी, कोई भी अदर्स डिवाइस हो, तो उसका मॉडल आपको पता करना है ईजिली, और ऊपर से आपका जो इसका जो बैक पैनल है उसमें लिखा ना हो, मतलब समझ गए होंगे मेरा। या ऐसे कि ये जो देख पा रहे हैं यहाँ पे मैं नीचे में आपको दिखाने की कोशिश करूँ, यहाँ पे कहीं पे कुछ लिखा नहीं है, ठीक है, इसका मॉडल लिखा नहीं, और ये फ़ोन आया मेरे पास हैंग ऑन लोगो में या कोई पैटर्न में आया है और कैमरा की मदद से भी हम लोग चेक नहीं कर सकते, तो कैसे चेक करना, चाहे वो OPPO, VIVO, Realme, M I, Oppo कोई भी हो दोस्तों, कोई भी मॉडल हो तो उसको ईजिली आप पता कर सकते हैं। जैसे कि ये फ़ोन मेरे पास आया सॉफ्ट ब्रेक है, यानी ये डेड है मान के चलिए। अब डेड फ़ोन है तो जाहिर सी बात है इसका जो मॉडल है वो हम लोग पता नहीं कर सकते हैं। ये आपको मीडियाटेक का सीपीयू है तो ये एम टी के पोर्ट ओनली बना रहा है, तो ये इसका तो मैं मॉडल पता नहीं कर पाऊँगा। तो अब और इसके बैक पैनल पे भी लिखा नहीं है मॉडल, तो इसीलिए मैं बताऊँ आप दोस्तों ओप्पो हो, वीवो हो, कोई भी सेट हो। तो अब यहाँ पे मॉडल पता करने के लिए सिंपली इसका जो बैटरी होता है, बैटरी जाहिर सी बात है कोई भी फ़ोन हम लोगों के पास आता है तो वो फिक्स डिवाइस होता है, यानी उसका जो बैटरी है वो फिक्स होता है। तो आप यहाँ पे हम लोग देखिए, मैं यहाँ पे जूम करके दिखा रहा हूँ, इसका जो बैटरी होता है, बैटरी से हम लोग पता करेंगे ये कौन सा मॉडल है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे चाइनीज़ में लिखा हुआ है, चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पे चाइनीज़ में लिखा हुआ तो चाइनीज़ अपने को समझ में नहीं आता है, लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं दोस्तों लिखा हो जो कि इंग्लिश में होगा लिखा जो मॉडल, तो वह मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ कहाँ पे लिखा हुआ है कौन सा मॉडल। आप देखिए यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे दिखा दिया दोस्तों, ये देखिए मॉडल लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ चाइनीज़ में लिखा हुआ, उससे आगे यहाँ पे देखिए ऐसा कुछ लिखा हुआ है। ये गोल सा आप देख पा रहे होंगे B two P S T one double zero, कुछ ऐसा आपको यहाँ पे पॉपअप कर रहा होगा। यहाँ पे देखिए मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वीडियो के माध्यम से, ऐसा कुछ लिखा रहेगा मॉडल के आगे में। अब हम लोग इससे पता करेंगे कि ये जो एचटीसी का जो डिवाइस है वो किस मॉडल का है, है ना। तो इसी के लिए आप देख पा रहे हैं कि ये मैं आपको आगे जो दिखाने के लिए वो चलिए हम लोग पीसी पे चलते हैं, ठीक है, यानी इंटरनेट की मदद से। अब ज़रूरी नहीं है पीसी हो या आपके पास कोई फ़ोन भी हो तो आप अपने फ़ोन से भी चेक कर सकते हैं सिंपली। तो जाहिर सी बात है इंटरनेट होना चाहिए कनेक्शन, और उसके बाद कोई भी आपका ब्राउज़र हो सिंपली वहाँ पर चले जाना। और जो हम लोगों को जो आपका जो भी डिवाइस है वो जैसे कि मेरा यहाँ पे एचटीसी है, ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले एचटीसी लिखना, अगर ओप्पो हो तो ओप्पो लिखना, वीवो हो तो वीवो लिखना है। तो यहाँ पे मैं एचटीसी है मेरा, सिंपली मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पे एचटीसी है मेरा, एच टी सी लिखना और सिंपली स्पेस लिख देना। और जो मैं मॉडल वहाँ पे आपको जो बैटरी का जो मॉडल दोस्तों दिखाया था, यानी B two P S T one double zero जो था मेरा, जो भी यहाँ पे था, यानी बैटरी के जो वहाँ पे मॉडल्स के जो आगे नंबर जो लिखा हुआ था, सिंपली उसको यहाँ पे उतार देना है, यानी यहाँ पे टाइप कर देना। उसके बाद यहाँ पे आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे दोस्तों मॉडल नेम आ जाएगा। तो सिंपली आपको इसमें प्रेस कर देना, अगर नहीं आता तो आपको लिख देना है मॉडल नेम।
या मॉडल भी लिख दीजिएगा तो काफ़ी है, ठीक है। आप ये लिखने के बाद देखिए यहाँ पे कुछ ऐसा आ जाएगा ऊपर में, तो चलिए इसको हम लोग छोड़ देते हैं। और यहाँ पे देखिए उसके नीचे में जब जाइएगा तो एच टी सी डिज़ायर 628 यहाँ पे इसका जो मॉडल है वो मुझे बता दे बता रहा है, यानी इसका जो मॉडल है वो अपने को पता चल गया मॉडल क्या है। और जो इसका सीपीयू वगैरह आपको जो भी चेक करना है वो सब आप चेक कर सकते हैं। सिंपली नीचे जाइएगा तो बहुत सारा वेबसाइट है, वहाँ से आप इजीली चेक कर सकते हैं इसमें कौन सा सीपीयू लगा हुआ है, क्या है नहीं है, सब आपको पता चल जाएगा इजीली। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि एच टी सी डिज़ायर 628 है। बस वीडियो में दोस्तों यही मैं बताने के लिए कोशिश कर रहा था, तो इसी के लिए यहाँ पे मैं आपको बता दे रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप। और जैसा कि मैंने आपको बताया, ज़रूरी नहीं मैं एच टी सी के लिए नहीं बात कर रहा हूँ दोस्तों, चाहे वो एच टी सी हो या फिर एम आई हो या फिर ओप्पो हो, रियलमी हो, वीवो हो या कोई भी अदर्स डिवाइस हो, बस उसकी बैटरी की मदद से, यानी उसके पीछे इस, जानते जाहिर सी बात है दोस्तों, होता क्या है कि फ़ोन के पीछे में जो होता है दोस्तों वो स्टिकर लगा रहता है ना। अगर स्टिकर कस्टमर ने निकाल दिया हो या कस्टमर का निकल गया हो तो जाहिर सी बात है इस तरीक़ा से आप अगर आप टेक्नीशियन हैं या आप रिपेयरिंग करने जा रहे हैं या उसका कॉम्बो लगाने जा रहे हैं या डिस्प्ले लगाने जा रहे हैं कुछ भी के लिए आ, या उसको फ्लश करने जा रहे हैं या उसको पैटर्न लॉक करने जा रहे हैं, तो उसका जाहिर सी बात आपको मॉडल पता होना चाहिए कि आप किस मॉडल का काम कर रहे हैं, है ना। तो उसके लिए इस तरीका को आप ज़रूर ट्राई करें तो आपको मॉडल पता चल जाएगा। बस ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, बस ओनली मॉडल के लिए ही बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि इसका मॉडल आपको जाहिर सी बात है पता चल गया होगा कि ये क्या मॉडल है, यानी डिज़ायर है, तो आप भी इसलिए ऐसे पता कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो जाहिर सी बात है अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो अब भी जाके हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों RoSe TeCh पे ये सबसे रिलेटिव वीडियो आपको कंटिन्यू अपलोड करता ही रहता हूँ मैं। तो खैर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, thanks for watching RoSe TeCh.